काजू भुने प्लेट में बिक्सी ग्लास में उतरा है रामराज मित्तल निवास में। जातीय जनगणना क्यों नहीं करवा रही बीजेपी? रुकवा रही है जातीय जनगणना। हो हम्म, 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 मत कीजिए, बताइए। राम से दिक्कत नहीं है, राम को बदनाम करने वालों से दिक्कत है।
कहते हैं
अरे मोदी जी का गाय बोल रहे हो, मोदी जी फूफा लग रहे हैं आपके। जैसा वाला पकौड़ा मैडम हमें तलना है, हमें पंकज सिंह वाला पकौड़ा तलना है। तुमने दस दस लाख दिए हैं सैनिक की विधवाओं को, सोचा कीमत लौटा दी वीर प्रसूदा माओ को। तो कहते किसानों की आय दुगनी, आय किसकी? ADANI जी की दुगनी कर रहा है। HINDURASTRA अगर बन जाएगा तो S C S T OBC के लिए क्या फायदा होगा मैडम? गिनवा दो। मोदी हटाओ देश बचाओ। मोदी जी जब तक हटेंगे नहीं तब तक देश सुरक्षित नहीं होगा।
हाँ।
अगर HINDURASTRA बन जाएगा तो भेदभाव नहीं होगा। अगर जिन जिन राज्यों में डबल इंजन की सरकार है वो राज्य भ्रष्ट है।
नमस्कार, मैं शिखा सिंह और अभी मेरे साथ जो मौजूद हैं इन्हें कोई परिचय की ज़रूरत नहीं है, इनको सब लोग जानते हैं। इनका नाम है अनुराग ओझा, बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इनकी एक, ये हमेशा जो है बेरोज़गारी पे बात करते हैं, सरकार की नीतियों पे बात करते हैं और कह दें तो एक तरफ से सरकार के विरुद्ध ही हैं। लेकिन एक तो सबसे पहले आप सभी को मालूम होगा कि ये ब्राह्मण युवक हैं, ब्राह्मण हैं और ये रामराज के खिलाफ हैं। जहाँ पे एक तरफ बीजेपी के कार्यकर्ता और बहुत सारी ऐसी जनता है जो यूपी मॉडल फॉलो करवाना चाहती है और लोग बहुत सारे बीजेपी कार्यकर्ता कहते हैं कि यूपी मॉडल पूरे जो है भारत देश में ये प्रयोग होना चाहिए, यूपी मॉडल ही लागू होनी चाहिए। तो हम इन पे बात करेंगे कि आपको क्या दिक्कत है रामराज से। एक तरफ तो आप जय सिया राम कहते हैं और दूसरी तरफ रामराज के खिलाफ हैं।
मैडम मैं आपको 1930 में ले चलता हूँ। 2 अप्रैल 1930 की कहानी है।
हम्म।
बाबा साहब नासिक में थे, ठीक। तो वो मतलब एक रैली निकल रही थी रामनवमी की। बाबा साहब वो रथ लेकर चलना चाहते थे, उनको दूर कर दिया गया। आप चाहते हो कि बहुजनों को दूर कर दिया जाए? आप चाहते हो कि वही रामराज फिर से आ जाए जहाँ पे छूत अछूत हो? आप चाहते हो? बोल दो।
नहीं, वैसा रामराज तो नहीं चाहते, लेकिन राम राज
फिर कैसा? अच्छा, रामराज की परिभाषा क्या होगी? रामराज की परिभाषा क्या होगी?
जिसमें सबको बराबरी का दर्जा दिया जाए।
तो फिर 1930 में बाबा साहब को रथ क्यों नहीं पकड़ने दिया गया?
तो आप जय श्री राम क्यों बोलते हैं? आप छोड़ दीजिए बोलना।
मैं तो जय सिया राम बोलता हूँ, मैं तो बोलता हूँ जय सिया राम बोलता हूँ ना, मैं तो जय सिया राम बोलता हूँ।
हाँ।
जय श्री राम तो भाजपा का नारा है, मैं भाजपा का थोड़ी हूँ।
हम्म।
भाजपा वाले जय श्री राम बोलते हैं, जय सिया राम बोलते हैं जो हिंदू।
तो वो कौन लोग हैं जो कहते हैं यूपी मॉडल फॉलो होना चाहिए?
नहीं, UP model madam, UP model ला के आप हर जगह जंगल राज करना चाहते हो, गुंडा राज करना चाहते हो, जहाँ पे कोई सवाल पूछ रहे तो उसका घर पे ही बुलडोजर चल जाए, यही चाहते हो आप? आप चाहते हो
जंगल राज आप बोल रहे हैं, वहां पे कानून के साथ
का? अच्छा अच्छा मैडम, आपको कार्यपालिका और न्यायपालिका में अंतर पता होना चाहिए। कार्यपालिका का क्या काम होता है और न्यायपालिका का क्या काम होता है, दोनों में पहले आपको अंतर पता होना चाहिए। फिर आप सरकार देखिए, कार्यपालिका का काम जिसमें पुलिस प्रशासन आती है, ठीक, न्यायपालिका जिसमें जज साहब आते हैं। अब जज साहब वाला काम अगर पुलिस करेगी और पुलिस वाला काम जज साहब करेंगे तो भैया कैसे चल पाएगा?
बुलडोज।
और अच्छा बुलडोजर, वहाँ तो भैया जहाँ जहाँ डबल इंजन की सरकार है वहाँ के मुख्यमंत्री जी कंफ्यूज रहते हैं कि गाड़ी आगे ले जानी है पीछे, इंजन वो समझ में नहीं आता कि आगे पीछे चलाना कहाँ से है।
हम्म।
इसीलिए वो जिन जिन राज्यों में डबल इंजन की सरकार है वो राज्य भ्रष्ट है।
नहीं, आपकी दिक्कत क्या? आपकी दिक्कत रामराज से है, हिंदू राज से और बीजेपी से भी है।
मैं क्या करूँ? नहीं, HINDURASTRA, HINDURASTRA मैडम क्या है? मैं हिंदू हूँ, मैं खतरे में हूँ और मुझे मालूम नहीं मैं कैसा हिंदू हूँ, ये बता दो पहले।
लेकिन हिंदू से क्या दिक्कत, बन जाएगा तो अच्छी बात है ना।
एक चीज नहीं, मैं पेरियार को पढ़ता हूँ मैडम, तो पेरियार तो कहते हैं कि भगवान है नहीं, जिसने भगवान को बनाया वो सबसे बड़ा बेवकूफ़ था।
हाँ। हम्म।
मैं नहीं कहता, पेरियार कहते हैं।
हम्म।
फिर मैं ज्योतिबा भाई फूले को पढ़ता हूँ, मैं ज्योतिबा भाई फूले को पढ़ने लगता हूँ जी, वो कहते हैं कि ये सब पाखंड है।
आप क्या कहते हैं? हम्म। हम्म।
फिर मैं भगत सिंह को पढ़ता हूँ, वो कहते हैं कि मैं नास्तिक हूँ, नास्तिक क्यों, उस पर उन्होंने पूरी किताब लिख दी।
हम्म।
अब आप बताइए क्या S C S T O B C Hindu नहीं है? अगर वो हिंदू हैं तो 2019 से पहले वो किसी पद पे क्यों नहीं बैठे थे?
आपने कहा कि मैं पेरियार को, फूले को, अंबेडकर को पढ़ता हूँ और एक तरफ आप जय सिया राम भी बोलते हैं, तो आप किसको मानते हैं?
मैडम देखिए, बाबा साहब ने ये नहीं कहा था कि जय श्री राम नहीं बोल सकते हैं। बाबा साहब ने कहीं नहीं लिखा है कि आप जय श्री राम नहीं बोल सकते हैं। उन्होंने कहा आपका धर्म अच्छा, अच्छी बात है, आप कीजिए उसे फॉलो, बाध्य तो नहीं कर सकते ना कि दूसरे धर्म को गरिया के ही मैं जय सिया राम बोलूँ, मैंने कभी नहीं किया ऐसा।
हम्म। आप शायद माने या ना माने, लेकिन यूपी में जिस तरीके से अतीक अहमद का, अतीक अहमद का जो अभी मर्डर हुआ है, उससे ये तो पता चलता है कि जो अपराधी अप
अच्छा एक चीज, एक चीज जंगल राज है, इससे हाँ इससे पता चलता है कि यूपी में जंगल राज है। एक चीज़ बताइए मैडम, कानून पे आपको विश्वास नहीं है? जिस राज्य के मुख्यमंत्री को अपने कानून पे विश्वास ना हो, ऐसे मुख्यमंत्री को भैया इस्तीफा दे देना चाहिए। अगर ये ठोक दो वाला सिस्टम होता ना मैडम, तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी कुछ समय पहले बिल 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 बिलबिला रहे थे, तो वो भी आज कहीं ढेर हुआ होते, मिट्टी में ही मिल गए होते। जैसा के पापा माननीय AMIT SHAH जी, गृह मंत्री जी, कुछ समय पहले वो भी तड़ी पार हुआ करते थे। अब ये ठोक दो वाला सिस्टम होता तो आज वो कहाँ होते? आज वो गृह मंत्री होते क्या? वो भी कहीं मटिया मेट होते।
आप चाहे कितना भी, आप चाहे कितना भी बीजेपी को आप बुरा भला कर लीजिए, लेकिन आएंगे तो बीजेपी।
चाचा हैं आपके, चाचा हैं बीजेपी में आपके, चाचा हैं आपके, कैसे आएंगे जी? AMIT SHAH जी ने क्या जन मैडम अब जनता उनसे नफरत करने लगी है क्योंकि उनका मुखौटा धीरे धीरे खुल रहा है।
जनता प्यार करती है बीजेपी से।
जातीय जनगणना क्यों नहीं करवा रही बीजेपी? रुकवा रही है जातीय जनगणना, हो जाए करवा लें। भारतीय जनता पार्टी मतलब एक हिंदू विरोधी तो है ही, मुस्लिम विरोधी तो है ही, जितनी भी जनता है सबके विरोधी, सिर्फ संघ वालों के साथ में है मैडम बस।
हम्म, आपने बोला जाति, जातीय जनगणना की बात इन्होंने छेड़ी है, तो मैं सवाल उठाना चाहती हूँ कि जब दो हज़ार चौदह, चौदह में जब बीजेपी की सरकार आई थी, मोदी जी ने कहा था कि हम जातीय जनगणना कराएंगे, लेकिन, लेकिन बहुत सारा काम कर रहे हैं ना, बहुत सारी काम, फाइव जी बना दिया।
तो आज क्यों नहीं करवा रहे, क्यों नहीं करवा रहे? दस साल से बैठे हैं, क्या काम कर दिया मैडम? पांच काम, पांच का, पांच काम गिनवा दो बीजेपी के। अगर आप हाँ गिनवा दिए, हाँ गिनवा पांच किलो आए भैया, पांच किलो राशन हम पहले पूरा पूरा बता देना।
मैं, मैं गिनवाती हूँ, पाँच किलो राशन, हवाई
पांच किलो राशन मैडम कितने का है? डेढ़ सौ रुपये का। अब जिनके घर में भैया दो चार परिवार होंगे उनकी तबीयत भी खराब होती होगी, तबीयत अगर खराब हो गई तो महीने में भैया डेढ़ सौ रुपये का तो इलाज होता नहीं है कहीं, है पाँच सौ रुपये लग गया। सिलेंडर मैडम कितने का है? बारह सौ रुपये का, ठीक। बारह सौ और पाँच सौ कितने हो गए? सत्रह सौ। दो बच्चे अगर पढ़ने जाते हैं तो कम से कम दो सौ रुपये फीस जाती होगी। एक मैडम, एक मिनट पहले सुनोगे ना, पाँच किलो राशन इन्होंने बतवा दिया, सुनने की क्षमता नहीं है।
रोजगार भी तो दे रही है,
अब इनका सत्रह और दो उन्नीस सौ रुपये हो गया, ठीक। और फिर दाल सब्जी आटा ये भी महाराज तेल वेल तो लाना पड़ेगा ना, मतलब बाईस चौबीस सौ रुपये का एक मैक्सिमम मैं खर्चा गिनवा रहा हूँ। डेढ़ सौ रुपये का राशन दे रहे हैं, बाईस तेईस सौ रुपये कहाँ से आएगी? अरे रोजगार दो ना महाराज।
रोजगार भी दिया ना, बोला पकौड़ा तलो,
कितना पकौड़ा जैसा वाला पकौड़ा मैडम हमें तलना है, हमें पंकज सिंह वाला पकौड़ा तलना है, हमें अनुराग ठाकुर वाला तलना है, तलवाइए, हम तो तलने के लिए तैयार हैं। इसमें भी इनकी बेईमानी है।
अग्निवीर योजना ला दिया युवाओं के लिए।
जय ए भैया जैसा को भेजो ना अग्निवीर में, हम भी चले जाएंगे।
तुमने दस दस लाख दिए हैं सैनिक की विधवाओं को, सोचा कीमत लौटा दी वीर प्रसूदा माओ को। मैं बीस बीस लाख देता हूं तुम किस्मत के हेटों को, हिम्मत है तो जैसा आपको भेजें लड़ने, भेजेंगे? नहीं भेज पाएंगे उनको। पंकज सिंह को भेजेंगे लड़ने के लिए? अनुराग ठाकुर को भेजेंगे या पीयूष गोयल को भेजेंगे? किसी को नहीं भेजेंगे।
चाइना को मुंह तोड़ जवाब दिया है प्रधानमंत्री ने।
मुंह तोड़ के जवाब दे दिया, मतलब अब सेना में भर्ती हो गए मोदी जी। जवाब हमारी सेना देती है, आप कहते हो मोदी जी ने दे दिया। मैडम हेलमेट पहन के वहां पे लड़ने के लिए चले गए हैं मोदी जी। करते क्या है मोदी जी आप बताओ?
मोदी जी जवानों की बात करते हैं, किसानों की बात करते हैं, महिलाओं की बात करते हैं।
पांच काम किसान, अगर किसानों की बात ये करते तो किसानों पर जिसने गाड़ी चला दी थी, आज भैया उनको फांसी और उनको कारावास करवा दिए होते। किसानों की बात करने वाला, अगर ये किसानों पे की बात करने वाला होता तो भैया यूरिया पे, खाद पे, खाद्य पदार्थ पे का दाम दुगना न कर देता। कहता किसानों की आय दुगनी, आय किसकी? ADANI जी की दुगनी कर रहे हैं।
आप लगता है टीवी चैनल नहीं देखते हैं। सबसे लोकप्रिय नेता कौन? मोदी जी।
मैडम वो तो दलाल हैं, आप दलाल तो नहीं हो ना?
हम्म।
हैं, रूपका लियाकत बनना है आपको, अंजना ओम कश्यप बनना है, बताओ क्या बनना है?
तो क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है?
हाँ, वो लोग चौबीस घंटा दलाली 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 दलाली। मैं कह रहा हूं अंजना ओम कश्यप अगर मुझे सुन रही होगी तो एक बार है अंजना ओम कश्यप दीदी, ओ दीदी, एक बार आप महंगाई का बात पूछ लीजिए, बेरोजगारी पे सवाल पूछ लीजिए, हम आपके दीवाने हो जाएंगे जी।
सबसे बड़ा मुद्दा है HINDURASTRA. पहले HINDURASTRA बन जाने दीजिए, उसके बाद सारी चीजें ठीक हो जाएगी।
मैडम हिंदू, एक मैं HINDURASTRA पे फिर आ जाता हूं। क्या जवाहरलाल नेहरू हिंदू नहीं थे? सोमनाथ मंदिर का वो उद्घाटन होना था, उनको बुलाया गया, उन्होंने मना कर दिया। उत्तर प्रदेश के बनारस में जो हमारे उस समय राष्ट्रपति हुआ करते थे राजेंद्र प्रसाद जी, वो वहां पे गए, एक ब्राह्मण का पैर धो दिया उन्होंने। तो फिर नेहरू जी ने कहा, उन्होंने खत लिखा कि ये पद के खिलाफ ये गलत है, आप यहाँ पे तुरंत, वो सोमनाथ मंदिर के लिए राजेंद्र प्रसाद जी जा रहे थे, उनको क्या वो हिंदू नहीं थे?
नहीं, आप मानिए या ना मानिए, योगी सरकार
HINDURASTRA अगर बन जाएगा, HINDURASTRA अगर बन जाएगा तो S C S T OBC के लिए क्या फायदा होगा मैडम? गिनवा दो। आपके हाथ में माइक रहेगा, इस बात की गारंटी आप लोगे? रहेगा? हैं? हम्म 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 मत कीजिए, बताइए मैडम, हंसने से काम होने वाला नहीं, आप सवालों का जवाब दीजिए।
रहेगा, क्यों नहीं रहेगा?
हाँ?
रामराज बनने दीजिए।
रामराज, रामराज में आप, मैं क्या कह रहा हूं, तीन हजार साल पहले जाइए भैया आप, S C S T OBC वालों के साथ क्या होता था, ये मैडम चाहती हैं फिर से वही होने लगे।
आपके पास एक मुद्दा है S T S C OBC. क्या होता था S C S T OBC के साथ?
अच्छा, छुआछूत मैडम कौन कर रहा है?
अभी नहीं हो रहा छुआछूत।
मैं तो नहीं करता भाई, मैं नहीं करता
अभी देखिए आप राजस्थान में भी छुआछूत है।
मैडम। मैं क्या कह रहा हूं कि उस पर सरकार को कानून बनाना चाहिए ना, और संविधान में तो लिखा हुआ है कि भेदभाव नहीं करना चाहिए, छुआछूत नहीं होना चाहिए, उस पर कार्रवाई कीजिए, सरकार करेगी ना कार्रवाई। लोग चुप्पी मार के बैठे हुए हैं।
नहीं, राम से क्या दिक्कत है? लोग तो कहते हैं
मुझे राम से दिक्कत नहीं है, राम को बदनाम करने वालों से दिक्कत है। क्या राम ने कभी कहा कि राम जब थे, मैडम आप सोचिए कि राम राज्य के समय पे महंगाई कहाँ पे थी, बेरोजगारी कहाँ पे थी, महिला कहाँ पे थी, किसान कहाँ पे था, जवान कहाँ पे था, संविधान कहाँ पे था, बताइए
AMIT SHAH कहते हैं कि आएगी तो बीजेपी ही आएगी और कोई
मैडम। देखिए, अड़ी तड़ी पार की बात मत कीजिए। उन्होंने कहा कि पचास साल तक बीजेपी रहेगी। ए AMIT SHAH जी, आप पचास साल तक रहोगे?
तो कौन बनेगा प्रधानमंत्री?
आप पचास साल तक रहोगे, इस बात की गारंटी दे दो। एक चीज मैडम बताइए कि संविधान में लिखा हुआ है प्रधानमंत्री पद का पांच साल के लिए है, हैं?
हाँ,
तो ये पचास साल कैसे? आप संशोधन करिए संविधान में। आप संविधान को तो वैसे ही नहीं मानते हो, लोकतंत्र की तो ऐसी तैसी तुमने कर ही दी है, संविधान बदल दीजिए आप।
नहीं तो आपके हिसाब से आप बोल रहे हैं बीजेपी की कोई गवर्नमेंट मतलब प्रधानमंत्री नहीं आएंगे तो कौन आएगा?
मैडम कैसे आएंगे आप बता दो। मोदी हटाओ देश बचाओ।
तो कौन आएंगे, यही सवाल तो है।
मैडम मैं क्या कह रहा हूं कि पांच सौ तिरालीस सांसद है ना, और देश की एक सौ पैंतीस करोड़ जनसंख्या, सब प्रधानमंत्री बनने के काबिल हैं।
हाँ।
मोदी जी जब तक हटेंगे नहीं तब तक देश सुरक्षित नहीं होगा।
हाँ। कौन बनेगा? राहुल गांधी जिसको पप्पू कहा जाता है।
अच्छा पप्पू कह रहे हो, अब मोदी को जब कोई गप्पू बोल देता है, मोदी को जब कोई चोर बोल देता है, मान हानि लगे।
आप कांग्रेसी हैं, आपको पप्पू कहने से दिक्कत क्यों हो रहा है?
हम कांग्रेसी, हम तो ना इस दल में हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप एक चीज बताइए कि एक नेता को, एक राजनेता को आप उल्टा सीधा पप्पू और फलाना और ढिमकाना बोलोगे, फिर मैं फेंकू जीवी, जुमला जीवी, विज्ञापन जीवी ऐसे बोलूंगा, फिर तो आपको अरे मोदी जी का गाय बोल रहे हो, मोदी जी फूफा लग रहे हैं आपके, क्या चिढ़ जाते हो मोदी के नाम पे, बताइए।
नहीं, आप किस बात के ब्राह्मण है? ना आपको HINDURASTRA चाहिए, ना आपको राम राज चाहिए।
नहीं मैडम, मुझे, मैं क्या कह रहा हूँ, HINDURASTRA अगर आप बनाओगे तो बता दो ना मुझे एस सी एस टी इनसे भैया है, भैया ध्यान से सुनिए, इन मैडम से मोदी जी के पांच काम नहीं गिनवाएंगे, अब ना HINDURASTRA के पांच फायदे ही गिनवा दो।
HINDURASTRA बनेगा तो सबको अधिकार मिलेगा, रोजगार मिलेगा।
किस चीज का? संविधान पे विश्वास नहीं है, संविधान पे अपने विश्वास नहीं है।
हमें तो संविधान पे विश्वास है, लेकिन हिंदू राष्ट्र बनने से क्या दिक्कत?
अच्छा, HINDURASTRA अगर बन जाएगा सब कुछ हो जाएगा ना? अभी मतलब एस सी एस टी को उनका आरक्षण रहेगा, रहेगा या नहीं रहेगा आप बता दो भैया। ऐसे पत्रकारों का मुंह फेविकोल से नहीं फेविक्विक से चिपक जाता है ऐसे मामलों में। बोलिए बोलिए मैडम, एक
आप बोलिए ना, आरक्षण, आपको HINDURASTRA से क्या दिक्कत है?
मैं क्या कह रहा हूं, आरक्षण रहेगा।
क्या पाकिस्तान मुस्लिम राष्ट्र नहीं है तो HINDURASTRA बनने में क्या दिक्कत है?
चले जाइए पाकिस्तान चले जाइए, वहीं पर आप भी मुसलमान राष्ट्र के समर्थन में उतरिए, जाइए पाकिस्तान चले जाइए।
नहीं नहीं, आप लोगों को क्या दिक्कत है?
मैं क्या कह रहा हूं, इस देश,
जब पाकिस्तान मुस्लिमों का राष्ट्र है तो ये HINDURASTRA बनने में आपको क्या दिक्कत?
मैं क्या कह रहा हूं, HINDURASTRA बन जाएगा तो आरक्षण रहेगा, आप बताओ। अगर HINDURASTRA बन जाएगा तो महिला सुरक्षित रहेगी, अगर HINDURASTRA बन जाएगा तो भेदभाव नहीं होगा, अगर HINDURASTRA बन जाएगा तो सबको रोजगार मिल जाएगा।
अभी हिंदू खतरे में है।
वही तो मैंने मैडम शुरू में ही कहा कि मैं हिंदू हूं और मैं खतरे में हूं, मुझे मालूम नहीं है, मुझे पत्रकार बता रहा है, ये भारतीय जनता पार्टी के दलाल लोग बता रहे हैं। मैडम मैं कैसा हिंदू हूं मुझे समझ में ही नहीं आ रहा। आप बताओ मैं खतरे में हूं तो कैसे हूं और मैं खतरे में किससे हूं? अगर हिंदू हिंद मतलब प्रधानमंत्री जी हिंदू, गृह मंत्री जी हिंदू, रक्षा मंत्री हिंदू, राष्ट्रपति हिंदू, जितने भी संवैधानिक पद पे बैठे हुए लोग हिंदू हैं, फिर भी हिंदू खतरे में है तो एक मौलाना को प्रधानमंत्री बना।
खुद तो आप जाते हैं आस्था माँ के पास हाथ जोड़ने के लिए।
मैडम देखिए वो कोई विषय नहीं है, आज बात कीजिए HINDURASTRA पे आप।
हम्म, आस्था माँ तो HINDURASTRA के बारे में ही मांग करती हैं।
नहीं, मैं देखिए, मैं HINDURASTRA के जो पक्ष में है मैं उसके खिलाफ में हूं, क्योंकि मैंने पढ़ा, आप पढ़िए ना एक बार पेरियार को पढ़िए, HINDURASTRA का भ्रम निकल जाएगा। गांधी जी को पढ़िए, क्या गांधी जी हिंदू नहीं थे? उन्होंने तो कभी नहीं कहा HINDURASTRA बनाएंगे, HINDURASTRA बनाएंगे, HINDURASTRA, कभी कहा उन्होंने? हाँ बताइए मैडम।
तो मेरे साथ थे अनुराग ओझा। इन्होंने बहुत अच्छी बात कही कि जब HINDURASTRA बनेगा तो S C S T O B C कहाँ जाएगा? क्या हम या कोई भी जो HINDURASTRA की मांग करते हैं वो ये गारंटी लेगा कि हिंदुओं की परिकल्पना क्या है? S C S T O B C जो है हिंदू जब बन जाएगा तो उसको आरक्षण रहेगा, महिलाएं सुरक्षित रहेंगी? ये बहुत बड़ा सवाल है। इसमें जो लोग HINDURASTRA की मांग करते हैं, राम राज की बात करते हैं, यूपी मॉडल की बात करते हैं, और यूपी मॉडल मैं नहीं कह रही हूँ, ये कह रहे हैं अनुराग ओझा कि यूपी में कानून व्यवस्था खत्म होता हुआ आपको लग रहा है?
आपको नहीं लगता है रामराज पे मैडम काजू भुने प्लेट में बिक्सी ग्लास में उतरा है रामराज मित्तल निवास में, रामराज की यही परिकल्पना होगी।
हम्म तो देख लीजिए, लगातार जो हैं अनुराग सरकार पे कटाक्ष करते हैं, सरकार सरकार की नीतियों के खिलाफ बोलते हैं। ये तो सबको पता है कि संविधान लागू है, लेकिन कुछ अभी यूपी जैसा जगह है जहाँ पे संविधान ना लगा के, संविधान से ना चला के बुलडोजर की सरकार चल रही है। बुलडोजर से चीज़ों को मारा जा रहा है, घर तोड़ा जा रहा है। आप लोगों को क्या लग रहा है कि जो लोग रामराज की कल्पना करते हैं, क्या ये रामराज है? क्या जो HINDURASTRA की जो कल्पना करते हैं कि HINDURASTRA बन जाएगा तो लोग सुरक्षित रहेंगे, ऐसे रहेंगे, या जिस भी तरीके की कल्पना करते हैं, आप लोग को क्या लगता है? आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा कि आप अनुराग ओझा से सहमत हैं, असहमत हैं, या हम लोग की बातचीत आपको क्या कैसी लगी, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।